जयपुर, राजस्थान में भीषण गर्मी और हीट वेव के प्रबंधन में भाजपा सरकार की विफलता पर congress के प्रदेश अध्यक्ष govind singh dotasara ने कड़ा पलटवार किया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार हाईकोर्ट के आदेश के बाद मृतकों को मुआवजा देने से बचने के लिए मौत के आंकड़े छिपाने का प्रयास कर रही है। डोटासरा के अनुसार जयपुर स्थित एसएमएस अस्पताल से चौंकाने वाली सूचना सामने आई है, जहां हीट वेव के कारण मरने वाले करीब 40 अज्ञात लोगों के शव मोर्चरी में रखे गए हैं। प्रतिदिन 20 से 25 अज्ञात शव मोर्चरी में आ रहे हैं। सरकार मौतों के विभिन्न कारण बताकर मुआवजा देने से बच रही है और मामलों को तीन दिन के भीतर पोस्टमार्टम करके निपटा रही है। डोटासरा ने इस प्रक्रिया की आलोचना करते हुए कहा कि अज्ञात शव की शिनाख्त, पुलिस की कार्रवाई, परिवार को ढूंढने और समाचार पत्र में सूचना प्रकाशित करने की प्रक्रिया में करीब सात दिन लगते हैं, जिसके पश्चात ये शव को डिस्पोज किया जाता है। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार इस प्रक्रिया का पालन किए बिना जल्दबाजी में मामलों को निपटा रही है। उन्होंने यह भी कहा कि यह स्थिति सिर्फ एसएमएस अस्पताल की नहीं, बल्कि पूरे प्रदेश के हालात भयावह और चिंताजनक है। सरकार ने अब तक केवल चार लोगों को हीट वेव से मौत की पुष्टि की है, जबकि वास्तविक आंकड़ा कहीं अधिक है। डोटासरा ने दावा किया कि प्रदेश में भयंकर गर्मी और हीट वेव से मरने वालों की संख्या बेहद डरावनी है। डोटासरा ने भाजपा सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि वे मुआवजा देने से बचने के लिए मौतों के आंकड़े छिपाने का पाप कर रहे हैं। उन्होंने सरकार से पारदर्शिता की मांग करते हुए आग्रह किया कि वह मरने वालों के वास्तविक आंकड़े जारी करे और पीड़ित परिवार को उचित मुआवजा प्रदान करे। इस बीच प्रदेश में बढ़ती गर्मी और हीट वेव से निपटने के लिए सरकार की तैयारियों पर सवाल उठ रहे हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि इस प्रकार की परिस्थितियों में सरकार को तेजी से और प्रभावी ढंग से कार्य करना चाहिए ताकि लोगों की जान बचाई जा सके और उन्हें आवश्यक सहायता प्रदान की जा सके। डोटासरा का यह बयान राज्य में हीट वेव और सरकार की तैयारी को लेकर उठ रहे सवालों के बीच आया है। यह देखना बाकी है कि भाजपा सरकार इन आरोपों को कैसे जवाब देती है और क्या कदम उठाती है।